Aaj Ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, जीवन में सबसे बड़ी दौलत हमारा स्वास्थ्य है और इसे संजोना ही हमारी असली भक्ति है। जिस प्रकार हम अपने आराध्य देवता के मंदिर की पवित्रता का ध्यान रखते हैं, उसी प्रकार हमारा शरीर और मन की पवित्रता का ध्यान रखना भी उतना ही महत्वपूर्ण है। संतुलित भोजन और समय पर सोना उठना जैसे नियम पालन करने से जीवन में अनुशासन आता है और शरीर स्वस्थ रहता है। शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य भी उतना ही महत्वपूर्ण है। योग और ध्यान के अभ्यास से हमारी मानसिक स्थिति स्थिर होती है और आप चिंता और तनाव जैसी समस्याओं से भी दूर रहते हैं। नियमित ध्यान से मन की गहराई में शांति का अनुभव होता है और यही शांति हमें जीवन की चुनौतियों का सामना करने की शक्ति देती है। सच्चा स्वास्थ्य केवल शारीरिक रूप से नहीं, बल्कि मानसिक, भावनात्मक और आत्मिक रूप से भी संतुलित होना चाहिए। नकारात्मक विचार, क्रोध और ईर्ष्या हमारे मानसिक स्वास्थ्य को धीरे धीरे प्रभावित करते हैं और हमें अशांत बनाते हैं। इन भावनाओं को त्यागें और अपने हृदय में प्रेम, करुणा और दया का दीप जलाएँ। जब हम अपने भीतर प्रेम और क्षमा के भाव रखते हैं तो जीवन में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, जो हमारे स्वास्थ्य पर भी अनुकूल प्रभाव डालती है। इसलिए दूसरों की सेवा करना और उनके दुख दर्द में साथ देना भी स्वास्थ्य को बढ़ाने का एक अचूक उपाय है। सेवा से आत्मा को संतोष मिलता है और हमारी जीवन शक्ति में वृद्धि होती है। जब हम किसी ज़रूरतमंद की मदद करते हैं तो हमारे भगवान की, हमारे ईश्वर की कृपा हम सबके ऊपर बरसती है, जिससे हमें सुख, शांति और आरोग्य का वरदान मिलता है। इसलिए स्मरण रखें कि स्वस्थ तन और मन की सच्ची भक्ति का मार्ग प्रशस्त करते हैं। इसलिए अपनी दिनचर्या में स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता लाएँ, संतुलित जीवन जिएँ और अपने भगवान की प्रार्थना में मन लगाएँ। और अब ज़्यादा परेशान मत हो, इन त्योहारों के मौसम में ठीक ठाक रहो तुम, बिल्कुल स्वस्थ रहो और जैसा मैंने तुम्हें बताया है वैसे करो। अपना दिनचर्या शुरुआत जो है दिन की अच्छे से शुरुआत करो, देखना तुम्हारी सेहत बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और याद रखो, जीवन में चाहे कितनी भी कठिनाइयाँ आए, तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चिंता तुम्हारे मन को अशांत करती है। जब तुम अपने दिल से मुझे पुकारोगे तो मैं हर समस्या का समाधान करूँगा। विश्वास रखो मुझ पर, मेरे द्वार तुम्हारे लिए कभी बंद नहीं होंगे। मैं तुम्हारे साथ हूँ हर कठिनाई के बीच में। इसलिए बस विश्वास रखो और प्रार्थना हमेशा अपने सच्चे दिल से करते रहो। इसलिए अपने दिल में साईं का नाम लो और विश्वास के साथ जीवन में आगे बढ़ते रहो।
तुम्हें हर चुनौतियों से मैं मुक्त कराता चला जाऊँगा। जो कुछ दिनों से परेशानियाँ जीवन में चल भी रही हैं, वो शीघ्र ही समाप्त हो जाएँगी। जीवन में जो भी संकट आते हैं, वे तुम्हारी आध्यात्मिक यात्रा का एक हिस्सा होता है। मैं तुम्हें हर पल देख रहा हूँ, तुम्हारे कष्टों को मैं जानता हूँ और तुम्हें अपने प्रेम से स्नेह दे रहा हूँ। चिंता करने से कुछ भी हल नहीं होता मेरे बच्चों, बल्कि तुम्हारे मन का बोझ और बढ़ता है और तुम्हारी सेहत खराब होती है। मैं यहाँ बैठा हूँ तुम्हारे लिए, बस मुझ पर भरोसा रखो, विश्वास रखो और सब कुछ मुझ पर छोड़ दो और तुम बस अपने लक्ष्य की ओर केंद्रित रहो, जहाँ तुमने पहुँचना है, जो तुम्हारा सपना है उसे पूरा करने में दिन रात एक कर दो। बस अब तुम्हारी जो मुश्किल घड़ी है वो समाप्त हो चुकी है। हर परेशानी के पीछे मेरी योजना होती है। तुम्हारी आत्मा की वृद्धि और तुम्हारे भीतर छुपी ताकत को उजागर करने के लिए ही ये चुनौतियाँ जीवन में आती हैं। जब तुम मुझ पर पूरा भरोसा करते हो तभी मैं तुम्हारे जीवन में चमत्कार करता हूँ। चिंता और डर तुम्हें केवल कमज़ोर बनाते हैं, लेकिन मेरा नाम तुम्हें शक्ति देता है। जीवन की चुनौतियों का उद्देश्य हर मुश्किल, हर तकलीफ तुम्हें कुछ सिखाने और तुम्हें एक बेहतर इंसान बनाने के लिए आती है। मेरे बच्चे, तुम सोच भी नहीं सकते कि इन संघर्षों के बाद तुम्हारे जीवन में कितनी रोशनी आएगी। दिवाली का दिन आ गया है निकट, अब जल्दी से ठीक हो जाओ और खुश रहा करो। जो भी जीवन में परेशानियां चल रही हैं वो बहुत जल्द अब समाप्त हो जाएंगी। दिवाली के दियों के साथ साथ तुम्हारी ज़िंदगी में भी मैं रोशनी कर दूंगा। चिंता त्याग दो, बस सब कुछ मुझ पर छोड़ दो। और याद रखना, सबसे बड़ा धन जो है तुम्हारा स्वास्थ्य है। स्वास्थ्य तन और मन की सच्ची भक्ति का मार्ग प्रशस्त करता है। हमेशा स्मरण रखना मेरे बच्चे, और अपने दिन की शुरुआत अच्छे से किया करो, सकारात्मकता के साथ किया करो, भगवान का नाम लेकर करा करो, अपना दिनचर्या को सुधारो, अपनी आदतों को सुधारो, फिर देखना तुम्हारी ज़िंदगी कैसे खूबसूरत होती चली जाएगी। आशा करता हूँ मेरे बच्चे तुम योग और ध्यान प्राणायाम पर ध्यान दोगे, नियमित अभ्यास करोगे और अपने शरीर अपने मन का ध्यान रखोगे और ठीक से खाना समय पर खाया करो, तभी तुम खुश भी रह पाओगे और औरों का भी ध्यान रख पाओगे। अपना ख्याल रखा करो और हमेशा खुश रहो। मेरा आशीर्वाद सदा तुम पर बना हुआ है। हमेशा प्रसन्न रहा करो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।